हेलो गाइज, आज मैं लाई हूँ आपके लिए अमेजिंग सा केक। देखिए, ना तो हमने इसे गैस पे पकाया है और ना ही अवन में। इसे हमने ब्रेड से बनाया है, लेकिन दिखने में इससे बिल्कुल पता नहीं चलता कि ये कैसे बना है। देखिए, इसकी Cream भी हमने घर पे बनाई है। अगर आप उसकी रेसिपी देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी आपको। इसके लिए हमने लिया है एक कप पानी और एक कप चीनी, इक्वल क्वांटिटी में लिया है। दोनों को मिक्स कीजिए। मिक्स करने के बाद हम अब इसमें डालेंगे Fruits. हमने चॉप कर लिया है Fruits को। जो भी Fruits आपके पास अवेलेबल हो, खट्टे मीठे सब Fruits आप इसमें डाल दीजिए ताकि ये चीनी को ऑब्जर्व कर ले और मीठे हो जाएं। अब देखिए, हम इन्हें छोड़ देंगे थोड़ी सी देर के लिए मिक्स करने के बाद, ताकि ये सारी चीनी को अपने अंदर ऑब्जर्व कर ले। अब हम ब्रेड के कॉर्नर्स कट कर लेंगे। ये देखिए कैसे हम साइड्स को कट कर रहे हैं। अब हम एक कटोरी की सहायता से छः पीस ब्रेड के गोल काट लेंगे और तीन चौकोर। अब देखिए, हमने जो एक्स्ट्रा पानी है Fruits का वो निकाल लिया है, लेकिन हम इस पानी को यूज करेंगे, फेंकेंगे नहीं, क्योंकि इसमें फ्लेवर आ गया है Fruits का। लेकिन Fruits को बिल्कुल हम निचोड़ के अलग रख लेंगे। अब हमने ये हमारी टर्निंग टेबल बनाई है, नीचे बाउल्स लगा के थोड़ा सा Cream लगा लेंगे इसके ऊपर और फिर ब्रेड रखेंगे। देखिए, डायमंड शेप में हम इसे रखेंगे और जो हमने साइड में कटोरी से काटे थे वो रखेंगे। देखिए, हम जूस लगा रहे हैं इस पर, जो हमने फ्रूट जूस लिया था वो वाला। अब हम Cream स्प्रेड करेंगे ऊपर से। Fruits, चेरीज, जो भी आपके पास अवेलेबल है वो आप डालिएगा, अच्छे से डालिएगा इसके ऊपर और एकदम थोड़ा थोड़ा दबाइएगा ताकि केक स्लिप ना हो। दूसरा पीस रखेंगे केक का और इसी तरह से हार्ट बनाएंगे, Cream लगाएंगे और Fruits डालेंगे। ये देखिए, फ्रूट जूस भी हम साथ साथ लगाएंगे और Cream भी, ताकि केक बहुत सॉफ्ट बने। सारी तरफ से हम केक पे Cream लगा लेंगे। और ये देखिए, ये Cream भी हमने घर पे बनाई है, आप भी बना सकते हैं इसी तरीके से। और इसे मनचाहे आकार में डेकोरेट कर लीजिए जैसे भी आप करना चाहते हैं। और बहुत ही सुंदर केक मिनटों में बनकर तैयार हो जाता है। ये देखिए, बर्थडे पे बनाइए, किसी भी ओकेजन पे आप इसे बना सकते हैं। तो बताइएगा गाइस, कैसी लगी आपको रेसिपी। अगर रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और ट्राई ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि बहुत अमेजिंग रेसिपी है और मिनटों में बनकर तैयार हो जाती है। ना इसके लिए आपको किसी गैस और ओवन की ज़रूरत पड़ती है। तो खिलाइएगा ज़रूर सबको बना करके। ये देखिए, अब हम इसके पीस कट कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि ब्रेड के पीस अच्छे से नहीं कटते हैं। ये देखिए कैसे ईजिली कट रहा है।